हम वाक और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के बारे में भारतीय संविधान के अनुच्छेद 19 का पुरजोर समर्थन करते हैं। उदाहरणों, छवियों और संदर्भों सहित यह वीडियो केवल मनोरंजन, सूचना और शैक्षिक उद्देश्यों के लिए प्रदान किया गया है और चैनल किसी भी अवैध गतिविधियों को बढ़ावा या प्रोत्साहित नहीं करता है। हमारा मकसद केवल समाज जागृत करना है।
उज़्मा जी, बहुत बहुत स्वागत है मेरे इस channel Indian exmuslim sahil पर।
Thank you so much Sahil ji, आपका मुझे इनवाइट करने का और मुझे मौका देने का कि मैं अपनी लाइफ जर्नी आपके लोगों आपके साथ और आपके ऑडियंस के साथ में शेयर कर सकूँ। बहुत बहुत शुक्रिया आपका।
जी, कैसी हैं आप?
बिल्कुल, मैं बिल्कुल मज़े में ठीक ठाक हूँ। आप कैसे हैं?
जी, मैं ठीक हूँ और मुझे ऐसा लग रहा है कि जो आपका जो टाइम जोन है उसके हिसाब से काफी रात हो चुकी है वहां पे।
जी, यहाँ पे रात के मतलब सुबह के डेढ़ बज गए हैं।
अच्छा, डेढ़ बज गए।
डेढ़ बज गए यहाँ के सुबह के। तो
हाँ, माफी चाहूंगा कि हमारा जो वक्त है वो प्रॉपर तरीके से मैच नहीं हो पाता, या तो हम सुकून से कर सकते हैं या तो आप सुकून से कर सकती है।
या Yeah, but it's okay. It's alright. So sometime uh, जो है ना वैसे भी जगे रहते हैं क्योंकि थोड़ा सा स्टडी भी करनी होती है, तो ये है कि जब आदत सी बन गई है तो दैट्स ओके, ऑल गुड।
जी। ठीक है, चलिए कोई मुश्किल नहीं। उज़्मा जी, अ, आप बार-बार हमारे इस चैनल में अ, जुड़ती रही हैं कई सारी ओपन लाइव स्ट्रीम में, अ, लेकिन चूंकि मुझे आपकी स्टोरी पता नहीं है और अ, ऐसा लगता है मुझे कि बहुत सारे हमारे अ, व्यूअर्स को भी आपकी स्टोरी नहीं पता होगी, तो इसलिए हमने ये अ, एपिसोड रखा है ताकि आपकी लाइफ जर्नी के बारे में हमें पता चले। सबसे पहला मेरा सवाल आपसे यही है कि आप अपने बचपन के बारे में, अपनी फैमिली के बारे में और जब तक कि आपका इस्लाम तक का सफ़र रहा है, साथ रहा है, तब तक के बारे में कुछ चीज़ें बताएं। कोई भी ऐसी डिटेल जो आपको लगता है कि आपको शेयर नहीं करनी है ताकि अ, आपकी आइडेंटिटी रिवील हो या आपको कोई सिक्योरिटी प्रॉब्लम हो, तो आप उसको स्किप कर सकते हैं या उसमें कुछ चेंजेस कर सकते हैं, नाम, जगह, और उस तरीके से भी हमको बता सकते हैं कि हमको मैसेज मिल जाए बस।
जी जी ज़रूर।
जी।
आ, आ, मैं जो हूँ मुसलमान घराने में पैदा हुई हूँ पाकिस्तान में, और नॉर्मल पाकिस्तान का जैसे इतना कट्टर जैसे अ, वो नहीं था माहौल, मतलब थे कि नमाज़ पढ़ते थे, कुरान पढ़ते थे, अ, रोज़ा रखते थे, अ, सब चीज़ें रख करते थे, अ, लेकिन इतना ज़्यादा जैसे कट्टर नहीं था, लेकिन जो बेसिक चीज़ें थी हम लोग फॉलो करते थे। अ, तो ये है कि अ, हम लोग तर्जुमे के साथ कुरान शुरू से पढ़ते थे क्योंकि मैंने अपनी अम्मी को भी देखा था पढ़ते हुए। तो लेकिन ये था कि इतना ज़्यादा तवज्जो कभी तर्जुमे पढ़ते तो थे लेकिन इतना तवज्जो इतना कभी नहीं दिया ऐसा कुरान पढ़ने का। तो ये था कि उसके बाद फिर जब मैंने कुरान जब तर्जुमे के साथ जब पढ़ना शुरू किया है वो अराउंड जो सही मानों में पढ़ना शुरू किया है वो अराउंड 2000 में पढ़ना शुरू किया है तर्जुमे के साथ। मतलब समझने के लिए नोट्स बनाती थी मैं अपना। लेकिन ये था कि जब मेरी जब मेरी पहली यहाँ पर जब मैं यहाँ पर मैं ऑस्ट्रेलिया से हूँ बॉर्न पाकिस्तान से हूँ लेकिन हम मैं ऑस्ट्रेलिया में रहती हूँ I am a nurse और ये है कि जब मैंने अपना कुरान तर्जुमे के साथ पढ़ना शुरू किया तो मुझे उसके बाद मुझे चीज़ें खुलनी शुरू हो गई कि
अच्छा उज़्मा जी, बस एक चीज़ पूछ लूँ मैं कि आप यानी आपका बचपन भी ऑस्ट्रेलिया में ही गुज़रा है या आपका बचपन पाकिस्तान में गुज़रा है? अगर आप बताना चाहें तो बता सकती है।
मेरा बचपना पाकिस्तान में गुज़रा I am sorry मैंने इसके पाकिस्तान में गुज़रा है और पाकिस्तान में ये था कि बिल्कुल डिफरेंट माहौल था कि इतना ज़्यादा फ्रीडम नहीं औरतों को लड़कियों को कि इतना ज़्यादा फ्रीडम नहीं फिर ये कि ऐसे ही मॉडरेट फैमिली से ताल्लुक़ रखती हूँ मैं। अ, ऐसा मतलब जो है ना इतना फ्रीडम नहीं है वहाँ पर लड़कियों को लेकिन ये कि जो मेरे पेरेंट्स थे वो मतलब बड़ा वैसा देखभाल करना जैसे पेरेंट्स की ज़िम्मेदारी है, उन्होंने कोई कसर नहीं छोड़ी, उन्होंने अपना जो कर कर सकते थे जितना उन्होंने किया। तो अब वो इस दुनिया में हयात नहीं है मेरे वालिदैन, तो उनकी वफ़ात हो गई दोनों की अ, मेरे ख़्याल में अराउंड अ, 2000 ही हो गई अ, 2000 में हुई गई दोनों, 3 महीने का फ़र्क था जब उनकी मेरे माँ-बाप की जो डेथ हो गई। तो उसके बाद फिर जो है वो बल्कि उससे पहले ही मैं जो हूँ यहाँ पर आ गई थी। ऑस्ट्रेलिया में मेरी शादी हो गई थी, तो ये है कि मैं यहाँ पर आई। तो मैंने कुरान पढ़ना शुरू किया क्योंकि शुरू से दिलचस्पी थी तर्जुमे के साथ पढ़ने के लिए पढ़ पढ़ने के लिए ताकि तर्जुमा के साथ पढ़ूँ और डिवोटेड हो जाऊँ मैं, दुआ माँगना तरावी पढ़ना, नमाज़ पढ़ना, रोज़ा रखना, ये सारा बिल्कुल और ज़्यादा मैं समझती थी कि मैं जितना ज़्यादा पढ़ूँगी, उतना ज़्यादा अल्लाह मुझसे खुश होगा और मेरी ज़िंदगी आसान होगी। तो जो कि मतलब और मज़ीद जो है कन्फ्यूज़न बढ़ता ही चला गया जितना जैसा मैं तर्जुमे के साथ पढ़ती रही। तो फिर जो थोड़ा कुछ हालात भी ऐसे हुए क्योंकि अ, जब ये था कि अ, मैंने ये नोट किया कि जो मुसलमान जो हैं वो एक औरतों के साथ जो है जो मेरे इर्द-गिर्द में जो औरतों के साथ उनका ज़्यादा अच्छा बिहेवियर नहीं, वो बहुत ज़्यादा उनको डिवैल्यू फ़ील कर करवाते थे, कोई वर्थ नहीं थी, जो चाहो उनको जो है इल्ज़ाम लगा दिया जिसका जो चाहा बिल्कुल औरतों पे। अ, मैं जहाँ जहाँ मेरी शादी हुई यहाँ पर तो उसमें भी मैंने वही देखा मर्द में, मैं समझती थी कि शादी के बाद जैसे एक औरत का होता है कि भई शादी के बाद एक फैमिली होगी और बिल्कुल सही स तरीके से रहेंगे, सुकून से रहेंगे, इज़्ज़त के साथ। तो लेकिन वहाँ पे भी अ, गुस्सा और सारा अ, क्या कहते हैं ब- डिसरिस्पेक्टफुल सारी चीज़ें देखी और मुझे बताया गया कि I am unworthy और ये कि अ, क्या कहते हैं फिर वो मेरा जो हस्बैंड है वो वो भी जो है ना वुमनाइज़र निकले। तो ख़ैर और मेरी एक सॉरी मैं जो इससे पहले जब अ, ऑस्ट्रेलिया आने से पहले मेरी एक अ, शादी एक और हो चुकी थी पाकिस्तान में जब मैं अ, इन 20s में थी, तो वहाँ पर मेरी हैदराबादी फैमिली में शादी हुई थी, पहली शादी। तो वो ज़्यादा लास्ट नहीं रही क्योंकि वो हुआ ये कि अ, जब मेरी शादी हुई तो वो लोग जहेज़ का डिमांड बहुत कर रहे थे। तो जहेज़ तो मेरे वालिदैन ने दिया था वो जितना कर सकते थे। तो उसके बाद भी वो लोग खुश नहीं थे। उसके बाद फिर क्या हुआ कि एक दिन जो है मेरा जो एक्स हस्बैंड था वो काम पे गया तो जो मे- मेरे जे मुझे अपने कमरे का दरवाज़ा जो बेडरूम का दरवाज़ा होता है वो बंद करने की इजाज़त नहीं थी सास-ससुर की तरफ से, कि ताकि वो मुझे देख सकें कि मैं अंदर क्या कर रही हूँ। तो जब मैंने खाना-वाना पका के सारा घर का
किस चीज़ का डर था उन्हें मतलब इस तरीके की पाबंदी लगाना, कैद रखना, यानी डर क्या चीज़ का था उन्हें?
पता नहीं डर था बस ये कहते हैं कि हम तुम्हें नज़र करते रहेंगे तुम क्या देखो मतलब अ, के keep eye on you like you know कि क्या करती हो अंदर? मतलब हमारे घर में ये उसूल है कि कोई दरवाज़ा बंद नहीं करता। तो मैं हमेशा जो है मैंने कभी ऐसा माहौल ना मैंने अपने घर में कहीं भी नहीं देखा मतलब और आई व- मैं जो ना बिल्कुल अन- अनईज़ी फ़ील करती थी। मैं अपने थक-हार के काम कर कर के घर का अ, <clears throat> जब मैं आराम करने जाती थी तो मैं अपना जो लेग भी स्ट्रेच नहीं कर सकती थी क्योंकि मुझे वो डर लगा रहता था कि कोई मेरे कमरे में आ ना जाए तो मुझे कोई ऐसी जैसे ना जब अगर मैं सो जाऊँ तो किस पोज़ीशन में हूँ, क्या हूँ, मुझे कोई ऐसे देख ले, शर्म आती थी और फिर अ, तहज़ीब का भी था कि भई के अ, ऐसा अच्छा नहीं लगता था लेकिन मुझे बिल्कुल अ, इजाज़त नहीं थी कि आप जो है ना दरवाज़ा बंद करो, बिल्कुल नहीं थी, बिल्कुल स्ट्रिक्टली मुझे बता दिया गया था।
अच्छा उज़्मा जी अ, मैं एक जब हमारी डिस्कशन शुरू रहे तो मैं Super Chat या स्टिकर भी ले लूँ ताकि तो वो मिस नहीं हो जाए, चलेगा ना आपको कोई इश्यू तो नहीं?
जी। जी, ज़रूर। जी। नो, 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 बिल्कुल, बिल्कुल।
जी, तो प्रशांत यादव जी ने टू हंड्रेड रुपीज़ का Super Sticker भेजा है, thanks a lot. और इससे पहले हमारे जयप्रकाश सिंह जी ने वन पॉइंट नाइन नाइन डॉलर का कंट्रीब्यूशन किया है। Thanks a lot Jayprakash ji, good work, keep it up.
जी, तो आप आपने जिस तरीके से बताया कि जो एक फीमेल होती है अगर उसका कमरा है तो प्राइवेसी की भी बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। यानी घर में कई सारे लोग होते हैं, ससुर होता है और देवर हो सकते हैं, बाकी लोग भी हो सकते हैं।
जी।
तो इस तरीके की अगर कोई शर्तें मनवाए कि घर में आप दरवाज़ा बंद नहीं कर सकती हैं, तो वो प्राइवेसी कैसा होगा? और वो खुद एक फीमेल है, अगर आपकी सास आपको ये कानून लगा रही है, तो वो खुद भी एक फीमेल है, उनको तो पता होना चाहिए कि प्राइवेसी क्या होती है। ख़ास करके जो फीमेल्स हैं उनके लिए कपड़े का मसला होता है सोते वक़्त। मर्दों के लिए तो इतना प्रॉब्लम ये सब चीज़ में नहीं होता है और ख़ास करके जब आप मुस्लिम फैमिली से आती है तो जो आपके जो कपड़ों का जो तरीका होता है, जो यानी सलवार कमीज़, उसमें बहुत ज़्यादा फिर ध्यान रखना पड़ता है आपको। ख़ास करके अगर आपकी बड़ी फैमिली है तो।
जी।
तो इस तरीके के शर्तें लगाना ये तो खुद में एक अजीब चीज़ है।
जी, अजीब चीज़ है, मुझे भी बहुत ही अजीब-सा लगा। अ, शादी के शुरू-शुरू दिन थे तो मुझे पहले ही बता दिया गया था, क्योंकि सिर्फ़ दरवाज़ा उस वक़्त बंद होता था कि जब के मतलब है कि हस्बैंड रात को जब सोने के लिए आते थे एंड दैट्स इट. उससे दिन में उम, जो है ना मैं अपने कमरे में जाऊँ या अगर मैं टीवी देख रही हूँ या बैठी हुई हूँ या कुछ खा रही हूँ या पढ़ रही हूँ या कुछ भी कर रही हूँ मतलब कहते हैं कि आप दरवाज़ा बंद नहीं कर सकती, ये हमारे यहाँ अलाउ नहीं है। और जहाँ तक ये है कि सिर्फ़ सास-ससुर थे वहाँ पे, तो सास जो थीं वो अपने लाउंज रूम में सोती थीं और जो ससुर जो थे वो अपने बेडरूम में सोते थे, तो वो लोग भी एक साथ नहीं सोते थे। तो मतलब ये कि उनमें भी कुछ पता नहीं क्या प्रॉब्लम अजीब-सी एक हरकत देखी अजीब-सी चीज़ देखी जो कि मैंने कभी अपने मतलब कभी मैंने अपने फैमिली में अंकल-आंटी कभी मैंने कभी ऐसा देखा नहीं, तो एक अजीब-सा ही माहौल मैंने देखा उनका, तो बिल्कुल मना कर दिया था। तो एक दफ़ा ऐसा हुआ कि अ, जब मैं यही काम करके खाना-वाना खिला के लंच के बाद जो है ना सफाई करके सब कुछ मैं अपने कमरे में आई, तो मैं पूरा वो एक दुपट्टा जो होता है ना बड़ा वाला चादर, चादर जो होती है पूरी, वो सर से लेके वो बड़ा वाला वो मैं ओढ़ के अपने बेड के कोने पे मैं बैठी रहती थी।
जी।
लेट भी नहीं सकती थी सही से क्योंकि मुझे डर लगा रहता था कि कोई आ ना जाए। तो वो मैं बैठी हुई थी, तो ड- चादर पूरा ढका हुआ, पूरा जिस्म, पूरा सर, दुपट्टा, पूरे पैर तक ढ- ढका हुआ था।
हुँ।
तो वहाँ पर बैठी हुई थी तो ससुर ब- सास जो है वो मेरे ख़्याल में नहाने चली गईं, तो वो जाती थीं तो वो 1-1 घंटे के लिए जाती थीं। तो ससुर जो है वो आके मेरे कमरे में आ गए और शर्ट बदलने लगे अपनी।
तो मैं मेरा मैं दंग रह गई, मुझे बड़ा शॉक पहुँचा। तो मैं इज़्ज़त से, एहतराम से मैं खड़ी हो गई अपना ना अपना बेड के सिरहाने। तो इन हैदराबादियों में ये था कि मुझे बताया गया था कि भई आप जो है ना तब हमारे बड़े जो माँ-बाप हैं उनकी एहतराम करते हैं अ, अदब से खड़े हो जाइए और फिर आदाब कीजिए, जैसे हाथ का एक स्टाइल होता है। वो बाकायदा मुझे एक-एक चीज़ बताई गई थी कि ऐसे करना है। तो मैं उसी लिहाज़ से मैं फ़ॉलो कर रही थी कि मैंने आदाब किया, सर पे दुपट्टा ओढ़ के बिल्कुल तमीज़ से खड़ी हो गई। तो अब ये आए इन्होंने मेरा ससुर, वो उन्होंने हाथ सर पे सर पे हाथ रखा, तो होता है ना वो बुज़ुर्ग जो लोग होते हैं वो सर पे हाथ रख के दुआ करते हैं कल कल्चर जो है। तो वो हाथ जो है उनका जो है वो मैंने हाथ जो है सर पे रखा तो अब हाथ जो है वो उनका मेरे पीठ पे जा रहा है, पीठ पे जाके मेरे पीछे मतलब बट पे जा रहा है, फिर हर जगह आके मतलब अब इनअप्रोप्रिएट जगह जाने लगा और फिर मुझे अपनी तरफ उन्होंने खींच लिया और वो मुझे जो है वो किस करने की कोशिश की उन्होंने, तो मैंने उस वक़्त जो है उनको पंच मारा खींच के, तो वो दीवार पे जाके चिपक गए छिपकली की तरह।
क्या उम्र थी आपके ससुर की? इतनी ऐसी हरकतें कर रहे थे वो?
अ, ब- गंज मतलब ब- वो थे मतलब मेरे ख़्याल में 60s के रहे होंगे वो।
हुँ, तभी भी अंदर की वो गर्मी उनकी नहीं गई थी और जो एक अ अ, यानी बहू जिसको बेटी मानते हैं, वो उनके ज़हन में नहीं आया था कि ये मेरी बेटी है।
मतलब ज- जी। जी। तो यही ह- था तो मैं मुझे बिल्कुल मैं I was like मैं भी शेक कर रही थी। मेरा जिस्म जो है ना बिल्कुल डर के मारे अ, मुझे नहीं पता कि मैंने किस तरीके से पंच मारा, कहाँ से मेरी ये ताकत आई, स्ट्रेंथ आई क्या करने की, क्योंकि मैंने कभी ऐसा अपनी लाइफ़ में मेरा अभी कभी देखा नहीं, मुझे कभी सोचा भी नहीं था। तो मैं तो सिर्फ़ अपने माँ-बाप के घर से उठ के बस डायरेक्ट शादी हुई तो जो कॉन्सेप्ट था कि ऐसा तो कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं था। तो ख़ैर जब मैंने उनको पंच मारा तो वो नीचे गिर गए दीवार पे, पहले दीवार पे लगे, फिर चिपके रहे, फिर दोबारा नी- नीचे आ गए फ्लोर पे उनका चश्मा कहीं और था कारपेट पे, वो कहीं और। तो उन्होंने फिर उठ के उन्होंने मुझे धमकी दी। मुझे धमकी दी उन्होंने ससुर ने कि अगर मैंने अपने एक्स हसबैंड को यानी कि उनके बेटे को बताया तो वो भी नुकसान में रहेगा और मैं भी नुकसान में रहूँगी। तो फिर ये कह के वो रूम से चले गए। तो मैं बिल्कुल रोने लगी, मैं बिल्कुल मेरी हालत बुरी हो गई, बिल्कुल मैं शेक कर रही थी, तो मैंने जो फ़ोन किया अपने एक्स हसबैंड को, उनकी अ, उनका जो बिज़नेस जो उनका जो श- था शॉप वग़ैरह वो करीबी था तो उनको फ़ोन करके घर पे बुलाया।
मैंने कहा आप आइए, तो आए तो उनको मैंने बताया, तो सबसे पहले तो उनके मुँह से ये निकला मेरे एक्स हस्बैंड के कि अच्छा तो ये है कि अ, मेरे इतने सारे पैसे उनके पास पड़े हुए हैं मेरे बाप के पास और इन्होंने ये हरकत जो है बड़े भाई की बीवी के साथ भी किया उन्होंने ऐसे ही। लेकिन वो बड़ा जो भाई है वो अक्लमंद था, वो अलग निकल अलग होके उसका अलग रहने लगा बीवी को लेके।
और फिर आपके हस्बैंड आगे कुछ रिएक्ट नहीं किया उन्होंने?
तो नहीं, मैं तो फिर कहने लगे अच्छा ठीक है मैं जाता हूँ अपनी माँ से बात करता हूँ, तो फिर मैं आता हूँ। तो वो कमरे के बाहर जब वो गए हैं अ, अपनी माँ से बात किया है, तो माँ से जब बात करने के बाद जब वापस आए कमरे में तो काया ही पलट गई, यानी कि डिफरेंट ही सिचुएशन हो गई। वो कहने लगे कि भई अ, हमारे इस्लाम में ये आया है कि अगर माँ-बाप कहें कि इस अपनी बीवी को छोड़ दो, भले से वो इनोसेंट ही क्यों ना हो, तो आप तलाक दे दो उनको, उसको बीवी को दे दो, अगर माँ-बाप बोले।
अच्छा, मतलब गलती उनकी और नौबत तलाक तक आ गई।
जी, जी, स्ट्रेट मतलब मैं कहा सडनली तलब बिल्कुल ही काया पलट हो गई। पहले तो बड़ा हमदर्दी दिखा रहे थे एक्स हस्बैंड, लेकिन जब वो कमरे से बाहर गए, माँ से बात किया, उसके बाद कमरे वापस आए, तो कहना है कि भई कि हमारे यहाँ अ, जो है ना इस्लाम में ये है कि अगर माँ-बाप जो है वो अ, बोलें कि तलाक दे दो बीवी को, चाहे उसकी गलती हो या ना हो, आप तलाक दे दो, आप अपना बिस्तर पर अ, जो पैक करो सामान, मैं आपको छोड़ देता हूँ। आपके माँ के घर।
लेकिन उज़्मा जी, आपके जो एक्स हस्बैंड थे, उनके ज़हन में ये बात नहीं आई कि यार आ, मैं आ, यानी इसको तो तलाक दे दूंगा, लेकिन इसके बाद अगर कोई दूसरी बीवी भी मैं लाता हूं तो उसके साथ भी तो उसी तरीके का सलूक होने वाला है।
उनका इसलिए क्योंकि नहीं क्योंकि मुझे लग रहा था कि क्योंकि जब मेरी शादी हुई थी ना तो उसके बाद जो है वो मेरी सास जो है वो मुझे क्योंकि मैं हैदराबादी नहीं थी, तो वो जो है ना बार-बार वो वीडियो दिखाती थी शादियों की कि भई के हैदराबादी ख़ानदान इतना ऊँचा आला, पता नहीं मेरे बेटे को क्या पड़ गई थी कि यहाँ पे शादी कर ली और ये कि हैदर मैं तो चाह रही थी कि हैदराबादियों में ही लड़कियों में शादी हो, तो इस किस्म का उन्होंने जुमले बोले थे। तो शायद उनको ये खल रहा था कि मैं हैदराबादी नहीं हूँ। और ये है कि उसके ऊपर से फिर इनका जो इनके जो बाप ने ऐसा जो है वो कर दिया, तो ये कि इसलिए बात इसीलिए जो है ना उनको था। और ये बात भी ठीक है जो मेरा जो एक्स हस्बैंड था अ, जब मेरी शादी हुई थी 2 हफ्ते ही हुए थे, तो ये मुझे कहीं किसी से मिलाने के लिए लेकर गए, तो मैं कार के फिर सामने ही खड़ी हूँ सज बन के, ये जो है भागे अ, जो घर में जिसके मिलाने के लिए गए थे वहाँ मेरी उम्र की एक कोई लड़की थी निकली, तो बाकायदा वहाँ पे किसिंग और अ, हगिंग शुरू हो गई वहाँ पे, मेरे सामने ही।
तो इनका चक्कर मेरे ख़्याल में कहीं और किसी से और चल रहा था, लेकिन शादी मुझसे कर ली।
तो आपने उज़्मा जी ये इतना सब झंझट था, यानी ससुर का कैरेक्टर एकदम अजीब आपने बताया और आपके जो हस्बैंड थे उनका कैरेक्टर अजीब बताया, तो ये शादी से पहले आपने कोई जाँच-पड़ताल नहीं की थी क्या इनका अ, खानदान कैसा है, लोग कैसे हैं, नेबर्स है? आम तौर पे अगर हम अ, इंडिया की बात करें तो शादी से पहले बहुत सारे अ, यानी चेक्स भी होते हैं कि त- पता पता लगाया जाता है कि फैमिली कैसी है, इनका तरीका मोहल्ले में जाके अनजान तौर पे, ये सब हिंदुस्तान में तो काफ़ी होता है। तो आप आप लोगों ने ये सब नहीं किया था शादी से पहले?
जी अ अ नहीं की- किया था अ, किया था तो सबने तारीफ़ ही की थी कि क्योंकि ये लोग बड़े चालाक थे क्योंकि दूसरों से जो आस-पास जो इर्द-गिर्द जो नेबर हैं और जो मेरी जो लोग हैं, जो जानते थे तो ये लोग दूसरों के साथ बहुत ही अ, मैंने खुद अपनी आँखों से देखा है कि पहले भी ये ये लोग बड़ा खुश अख़लाक़ी से बात करते हैं, कोई समझ नहीं सकता कि इन लोगों में कोई ऐसी प्रॉब्लम है। यानी कि बाहर जो है इन- इनका एक अलग ही चेहरा है। तो और अंदर कुछ अलग ही चेहरा था, तो ऐसे लोग बहुत सारे मिलेंगे आपको और अभी लाइफ़ इतनी जर्नी मेरी हो गई है कि अभी मैंने अ, समझ लिया है क्योंकि मैं देख लेती हूँ, पहचान लेती हूँ कि अ, ये क्या ना ये बनावटी है या फिर रियल है। तो ऐसे लोग जो है ना बाज़ के दूसरों से अच्छे होते हैं ताकि अपना एक अ, अंदर का जो कर किरदार है, वो कैरेक्टर जो उनकी पर्सनैलिटी वो छुपा लें। तो ऐसे बहुत से हैं, तो वही ऐसे ही हुआ था कि सबने तारीफ़ ही की थी कि अच्छे हैं, बड़े अच्छे लोग हैं और अपना बिज़नेस है तो ये है और फिर अ, अख़लाक़ के भी बड़े अच्छे हैं, मदद करते हैं ये वो अ, बड़े प्यारे लोग हैं ये वो, मतलब ये था सारा, यही हुआ था तो हमें मतलब गलत बताया भी गया और इसकी बात है कि अ, ये नहीं ये पता नहीं चलता ना क्योंकि वो जो अ, जो मेरा एक्स हसबैंड था, उसने अपना जो चक्कर है जो जिस लड़की से हो रहा था या तो वो अपने माँ-बाप को भी नहीं बताया। तो वो अपने माँ-बाप से भी जो है ना वो छुपाता था हर चीज़। तो बड़ा ही कॉम्प्लिकेटेड फैमिली थी उनकी ना।
जी, जी।
तो तो ख़ैर मैं जो हूँ घर पर आ गई।
हुँ।
घर पर आ गई तो मैंने ज़ाहिर बात है अपने फैमिली को बताया तो उन्होंने ट्राई किया कि भई कुछ किया लेकिन ये था फ़ैसला ये हुआ कि भई अ, वो लोग जो चाह रहे थे कि लटका के रखें ना मुझे कि डिवोर्स ना दें, वो लटका के रखें क्योंकि
हुँ। हाँ, ये भी एक बहुत बड़ा मसला रहता है मुस्लिम फैमिलीज़ में।
जी, तो मेरे जो बड़े हैं उन्होंने बातचीत करना शुरू किया कि भई के नहीं बन रहा है कोई चीज़, सिलसिला नहीं बन रहा है और ऐसा-ऐसा है तो मेरा हमारी बेटी सेफ नहीं है वहाँ पे। तो लेकिन फिर भी वो लोग जो है ना बड़े अक्कड़ में और हालाँकि चोरी ऊपर से सीना ज़ोरी वाला जो एक होता है ना अ, प- पर्सनल अ, एक्टिंग वो सारी जो उन्होंने किया, तो आके बाकायदा डिमांड रख रहे हैं कि हमें और चाहिए, हमें अ, कार चाहिए, तो हमें ये चाहिए, तो जहेज़ में हमें कुछ नहीं मिला।
हुँ।
तो फ- तो फिर जो है ना ऐसी टाला-मटोली करने लगे ना और और डिमांड बढ़ा देते हैं कि हम उस वक़्त लड़की लेके जाएँगे अपने घर क्योंकि हमें कुछ और दो। मतलब पैस- मतलब कुछ और चाहिए उनको ना, तो मैंने मना कर दिया।
हुँ।
और मुझसे पूछा गया मैंने कहा मैं नहीं मेरा पैसों की बात नहीं मैं वो इतना दे दिया और फिर ये कि अ, गलती इनकी है, इनके ससुर मेरे ससुर की है, इन्होंने मेरे साथ ऐसा क्यों सुलूक किया? अ, क्योंकि मैं तो बेटी की तरह उनको तो मुझे बेटी की तरह सुलूक करना चाहिए था और मैं तो अपने आप को सेव नहीं करती समझती। तो ख़ैर ये हुआ कि उन मैंने ख़ुला ले ली फिर। मैंने ख़ुला ले ली और ये था कि फिर मैं अपने वालिद के पास सऊदी अरब चली गई। वहाँ पे मैं रही हूँ अपने वालिद के साथ। अ, बाकी की जो 1 डेढ़ साल है मैं वहाँ रही हूँ अपने वालिद के साथ मैंने अ, रही हूँ वहाँ पर मेरे वालिद ने मुझे मतलब बाकायदा परेशान थे वो भी ज़ाहिर बात है, तो वो कहते थे कि भई तुम क्या करोगी, पढ़ोगी, क्या करना है? तो मैंने उनको बोला अपना कि मुझे पढ़ना है, इंडिपेंडेंट वुमन बनना है, I don't want to rely on any man or anybody. तो फिर जो है वहाँ से फिर मेरे जो वालिद हैं उन्होंने मुझे जो है वो यहाँ ऑस्ट्रेलिया में अ, पढ़ने के लिए भेजा और ये है कि बस उसके बाद से फिर मैं यहाँ पर पढ़ रही हूँ थी। ये ख़ुला क्या होता है अ चुलबुल पांडे पूछ रहे हैं।
हाँ, इसके बारे में थोड़ा आप बता दीजिए कि क्या होता है, ताकि लोगों को भी पता चले। खुला क्या होता है?
जी, आप जी, ये ड- ख़ुला वो होता है कि जो लड़की लेती है जब द- जब मर्द मर्द की तरफ से जो होता है वो डिवोर्स होता है, ख़ुला वो होता है कि जब वो लड़की लेती है अ, डिवोर्स उसको ख़ुला बोलते हैं, अलैदगी अ, लेकिन उसमें ये होता है कि उस लड़की को कुछ अ, जो जायदाद वग़ैरह में या कोई ऐसी चीज़ों में मिलता नहीं है कुछ। She she lost like I mean उसको कुछ नहीं मिलता।
hmm.
अ, उसको जो दिया भी जाता है गिफ्ट वग़ैरह वो ले लिया जाता है यानी कि ना, क्योंकि मुझसे भी ले लिया गया था जो ज़ेवरात जो अ, जो चीज़ें मुझे दी गई थी ना गिफ्ट में ससुर की तरह स- ससुराल की तरफ से, वो सारा मुझसे ले लिया।
हुँ। जी।
जी, जी।
माँग लिया। तो खुला में यही होता है कि लड़की का कोई कोई राइट्स
अच्छा, उसमें और एक चीज़ भी है उज़्मा जी के तलाक जो है वो तो अ, मर्द जो है अगर प्रोनाउंस भी कर दे अ, तो तलाक हो जाता है, लेकिन अगर खुला लेना है तो आपको बाकायदा काज़ी के पास जाना पड़ेगा, अपनी बात बतानी पड़ेगी, उसके बाद फिर आपको खुला मिलेगा। इसी तरीके से आपके साथ हुआ था क्या?
जी, जी, सारा प्रोसेस वैसे ही हुआ था, लेंथी था काफ़ी। ऐसा नहीं है कि बिल्कुल फ़ौरन हो जाए, लेकिन वही पेपर वर्क होता है, काज़ी होता है, सारा लीगल सिस्टम होता है, सारा पेपर वर्क, सारा सिग्नेचर्स वग़ैरह सारी सब चीज़ें होती हैं।
हुँ।
तो वही हुआ सारा सिस्टम मेरे साथ भी सारा प्रोसीजर हुआ और उसके बाद फिर मैं अपने वालिद के पास चली गई, सऊदी अरब में वहीं रही। तो वहाँ पे भी मैं कुरान पढ़ती थी, फिर और ज़्यादा मेरा लगाव हो गया कुरान से और ज़्यादा मैं रात-रात बैठ के कुरान पढ़ती थी, बाकायदा जो है वो अ, क्या कहते हैं रोती थी रात भर तो मेरे जो वालिद है दूसरे कमरे में वो मेरे रोना सुन सुनते थे। तो वो सुन के आते थे मेरे कमरे में, मुझे दिलासा देते थे कि भई अ, हम हैं अभी, तुम्हारे बाप अभी ज़िंदा है, तुम यतीम नहीं हो, हम तुम्हारा फ्यूचर ब्राइट है, तुम क्यों रो रही हो? तुम्हें रोने की ज़रूरत नहीं है। तो वो मुझे बहुत दिलासा देते थे कि तुम तुम हम पे बर्डन नहीं हो, तुम हमारी बेटी हो अ, सर आँखों पे, तुम्हारा तुम्हें कुछ नहीं हुआ, तुम तुम इसकी फ़िक्र ना करो, हम हैं तुम्हारे लिए ज़िंदा हैं, हम हम तुम्हारी लुक आफ्टर करेंगे। यू नो हम ज़िंदा हैं। तो बहुत ज़्यादा मुझे ना बहुत ज़्यादा सपोर्ट मुझे मेरे यू नो वालिद साहब ने मुझे बहुत सपोर्ट दिया। उनके पास मैं रही तो फिर उन्होंने ही फिर आहिस्ता-आहिस्ता जो है अ, मुझसे फिर पूछा कि भई अब तुम्हारा क्या फ्यूचर का क्या इरादा है, क्या करना है बताओ, हम तुम्हारी क्या मदद कर सकते हैं, तुम क्या चाहती हो? तो फिर मैंने उनको बताया कि मैं पढ़ना चाहती हूँ, मैं अपना इंडिपेंडेंट बनना चाहती हूँ और मैं पाकिस्तान में दोबारा नहीं जाना चाहती क्योंकि अ, पता है कि वहाँ पर जो है ना क्या हाल होता है, डिवोर्सी जो औरतें होती हैं, उनका क्या हशर करते हैं, उनको कोई उनको हर कस्टम, रिवाज, रिचुअल में उनको पीछे रखा जाता है, उनकी कोई वैल्यू नहीं होती है, उनको सब जो है वो ख़राब नज़र से देखते हैं। ख़राब नज़र से देखने लगते हैं कि मतलब ये कि इतना वैल्यू नहीं है वैसे ही। जब तक कि पाकिस्तान का तो नेचर आपको ये पता है ना हमारे कल्चर में जब तक कि आपके बराबर में साइड में कोई मर्द नहीं खड़ा हो, औरत की कोई वैल्यू नहीं होता है, औरत को कोई पूछता भी नहीं। जब आकर कोई हस्बैंड के साथ कोई जा रहा होता है और औरत होती है तो वो उसका फिर भी एक अलग ही एक लोगों का एटीट्यूड चेंज हो जाता है। अगर आप कोई सिंगल वुमन हो या डिवोर्सी हो, डिवोर्स औरत हो डिवोर्सी औरत हो तो उसका साथ जो है ना लोगों का आप देंगे वहाँ पे एटीट्यूड ही चेंज हो जाता है उनका बिल्कुल लगता है कि ऐसा कोई वो छूत की बीमारी हो गई, ऐसा लगता है ना कि बिल्कुल कोई वैल्यू ही नहीं होती है। उनको रिचुअल में शादी शादी ब्याह के रिचुअल्स में और बहुत सारे रिचुअल्स में उनको पीछे रखा जाता है। उनको इन्वॉल्व नहीं किया जाता। तो यही मैंने फ़ील किया तो मैंने अपने वालिद को बताया तो उन्होंने फिर सारा सब कुछ इंतज़ाम किया। तो फिर मैं ऑस्ट्रेलिया में आई, फिर मैंने पढ़ा यहाँ पर। पढ़ने के बाद फिर मैंने यहाँ पर आ, मैंने आईटी का इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी कंप्यूटर मैंने पढ़ा यहाँ पर। तो फिर उसके बाद फिर आ, मेरी शादी हो गई यहाँ पर। तो ये था कि सोच के कि भाई के मतलब क्या सही है यहाँ पर डिफरेंट है वही कुछ और ही चेहरा दिखाया कि बड़ा टेक केयर करते हैं बड़े पोलाइट हैं और ये हैं वो है। तो जहाँ शादी हुई तो वह शादी के बाद फिर जो है जब बेबी बच्चे हुए तो उसके बाद फिर जो है उन्होंने जो है वो पता चला कि ये जो है वो वहाँ पे जा मतलब वुमेनाइजर हैं ये भी साहब। जाते हैं फिर घर पर आ
अच्छा, जो दूसरे आपके हस्बैंड थे वो भी वैसे ही निकले?
जी।
ओह!
वुमेनाइजर थे और घर पे आके गुस्सा पित्ता करते थे मतलब गालम-गलोच और हमेशा ऐसा ही माहौल रहता था। अच्छा किसी को ना जाना ना आना घर में हर चीज़ मतलब बिल्कुल गुस्से में कोई हमेशा नेगेटिव और बिल्कुल जैसे ना कोई लाइफ नहीं कोई हैप्पीनेस नहीं। तो ये था कि मैंने फिर भी जो है जिस तरह से करके दस साल गुजारे उनके साथ। तो उसके बाद फिर जाके फिर मुझे हिम्मत पड़ी कि मैंने जो है थोड़ा सा कार यहाँ का ड्राइविंग लाइसेंस लिया वो भी उस पर बड़े बड़े उससे लिया मतलब ज़बरदस्ती करके मैंने खुद ही लिया। वो उसमें खुश नहीं थे कि मैं किस तरीके से मैं आगे बढ़ूं अपना इंडिपेंडेंट बनूं। तो वो लेके तो फिर जो है उसके बाद फिर मैंने जो है डिसाइड किया कि मुझे नहीं रहना क्योंकि आई वाज गेटिंग सिक बहुत बीमार रहने लगी थी स्ट्रेस की वजह से काफ़ी मेरा ब्लड प्रेशर हाई रहता था काफ़ी। तो मैंने डिसाइड किया कि हाँ मुश्किलात आएंगी लेकिन मुझे नहीं रहना।
10 साल का अरसा काफ़ी लंबा होता है और ऐसे शख्स के साथ 10 साल गुज़ारना ये खुद में ही बहुत डिफ़िकल्ट काम है जो आपने किया है उज़्मा जी। और उसमें ये भी है कि ऑलरेडी एक बार आपको धोखा मिल चुका था और उसके बाद फिर से धोखा मिलना ये तो यानी किस तरीके से मैं बयान करूँ मुझे समझ में नहीं आ रहा है क्योंकि एक कहावत है ना कि अ, दूध का जला हुआ छाछ भी अ, फूँक मार-मार कर पीता है।
जी थे।
तो आपके साथ ऑलरेडी एक बार धोखा हो चुका था और उसके बाद फिर उसी तरीके का धोखा मिलना यानी ये बहुत ही ज़्यादा अ, दुःख की बात है जब हम ये आपकी बात सुन रहे हैं।
जी, मतलब दुःख की बात तो है लेकिन बस यही कि मैं रही इसलिए कि एक तो बात ये कि फैमिली का भी होता है कि भई के म- मतलब फैमिली पे असर पड़ेगा। फिर ये है कि अम अ, ये कि बच्चा बच्चा हो गए थे और फिर ये है कि अ, मतलब एक होता है कि इतना मुझे वो नहीं था इंडिपेंडेंट मैं फिर भी नहीं हुई थी, क्योंकि मुझे बड़ा दबा के रखा जाता था कि मतलब कोई अम, यानी कि कोई फ्रीडम नहीं, कोई जैसे कार ना सीखो, चलाना नहीं सीखो, मतलब किसी को आओ बुलाओ ना घर पे, कहीं जाओ ना, मतलब बिल्कुल जैसे लिमिटेड ना कहीं आँखें मेरी ना खुल जाएँ या मुझे कोई इन्फॉर्मेशन ना मिल जाए, किसी यहाँ पे जो औरतों का जो राइट्स होता है, यहाँ वो मुझे वो नहीं पता चल जाए। तो अम फिर ये है कि उसके बाद फिर अ, मैंने डिसाइड किया तो फिर मैंने जो है ना आहिस्ता-आहिस्ता करके मतलब अ, जो है ना इनका गुस्सा पित्ता सहते हुए ही जो है ना वो मैंने ड्राइविंग सीखी।
अ उज़्मा जी एक कंफ्यूजन है हमारे एक व्यूअर को, अ, ब्रिजेश गुप्ता जी कह रहे हैं didn't she said on other lives that she did nursing now IT?
जी। No first मैंने जब मैं यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया में आई थी, तो मैं अ, आईटी मैंने किया है यहाँ पर फर्स्ट जब मैं आई थी। तो मैं आईटी मैंने किया है यहाँ पर अ, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी। उसके बाद फिर मैंने काफ़ी कोर्सेज़ किए हैं, मैंने सिक्योरिटी गार्ड का भी किया है। मैंने बहुत सारी चीज़ें की तो फिर बाद में आके फिर मैंने जब अम, क्या कहते हैं फिर मैं बाद में मैंने डिसाइड किया कि मुझे नर्सेस स- नर्सिंग करनी चाहिए। तो फिर मैंने नर्सिंग का कोर्स किया, तो फिर मैं आज नर्स हूँ। तो होपफुली ये क्लियर हो चुका होगा।